हाय एवरीवन, आज जो मैं बात करने जा रहा हूँ स्टॉप लॉस के ऊपर, लोग क्या करते हैं, स्टॉक को ले लेते हैं लेकिन बेचते नहीं है। स्टॉक नीचे गिरता है, स्टॉक होल्ड करते हैं टू परसेंट थ्री परसेंट, लेकिन बेचते नहीं है। कई बार टेन ट्वेंटी थर्टी परसेंट भी नीचे जाता है। अब यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट होती है कि इनको सैड एग्जिट भी बोला जाता है कि आपने स्टॉक थाउजेंड पे लिया, वो चला गया सेवन हंड्रेड। बी केयरफुल, इनसे बचना है। तो कैसे बचना है मैं आपको कुछ चीज़ें बताता हूँ। एक होता है स्टॉप लॉस, ध्यान देना स्टॉप लॉस का। जैसे स्टॉप लॉस एग्जैक्टली है क्या? स्टॉप लॉस इज एक इंसान मैक्सिमम लॉस कितना झेल सकता है। मतलब अगर आपने स्टॉक लिया, फॉर एग्जांपल आपने स्टॉक ले लिया हंड्रेड रुपीज पे, आपने बोला मैक्सिमम लॉस मैं ले सकता हूँ फाइव रुपीज, इसका मतलब नाइन्टी फाइव आपका स्टॉप लॉस है। स्टॉप लॉस होता क्या है, जब कोई स्टॉक नीचे गिरता है आप बोलते हो क्या नीचे तो गिरा लेकिन जो मैक्सिमम मैं लॉस लूंगा वो लूंगा टू रुपीज, थ्री रुपीज या फोर रुपीज। जैसे ही अगर आपने स्टॉप लॉस रखा था फोर रुपीज, इसका मतलब मैक्सिमम लॉस जो आप अलाउ कर रहे हो मार्केट को, आप मैक्सिमम जो अलाउ झेल सकते हो दैट इज फोर रुपीज। जैसे स्टॉक गिरेगा फोर रुपीज से नीचे जाएगा, अपने आप आपका स्टॉक बिक जाएगा। मार्केट क्रैश कर जाए, मार्केट करेक्ट कर जाए, you can not lose more than what is your stop loss. Stop stop loss निकालने के तीन मेथड हैं। फर्स्ट मेथड, सबसे पहले आप डिफाइन कीजिए अपना अपना रिस्क एपेटाइट। फॉर एग्जाम्पल एक इंसान है, वो मार्केट में trade कर रहा है, तो उसने बोला कि जसप्रीत मेरा जो रिस्क एपेटाइट है दैट इज मैक्सिमम टू परसेंट। तो ना ठीक है, आपका अगर रिस्क एपेटाइट टू परसेंट है तो हम लोग क्या करेंगे, स्टॉप लॉस को रखेंगे टू परसेंट। अब अगर स्टॉक नीचे गिरा गया भी, अगर स्टॉक नीचे भी गिरता है, जो हमारा मैक्सिमम लॉस हो सकता है वो हो सकता है टू परसेंट। अब ध्यान से समझना, फॉर एग्जाम्पल स्टॉक लिया हंड्रेड पे, जैसे यहाँ पे उजीवन पे है ये तो ऑलरेडी, बट मैं कुछ चीज़ें बताता हूँ। एक स्टॉक लिया मैंने हंड्रेड रुपीज़ पे, जैसे मैंने हंड्रेड पे लिया तो मैंने बोला कि मेरे को ये सेल आउट करना है। कैसे? दो केसेस में, एक या तो ये हंड्रेड फाइव पे चला जाए, एक ये नाइन्टी एट से नीचे चला जाए। अगर नाइन्टी एट से नीचे चला गया तो अपने आप बिक जाएगा। फर्स्ट मेथड होगा रिस्क एपेटाइट डिफाइन कीजिए, आप कितना मैक्सिमम रिस्क ले सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल कई लोग रिस्क ले सकते हैं टू रुपीज़ का, कई three rupees, two percent, three percent. First method हो गया वो। सेकंड मेथड एटीआर। एटीआर होता है स्टॉक की डेली मूवमेंट, एवरेज मूवमेंट कितनी थी लास्ट फोर्टीन, फिफ्टीन या थर्टी डेज की। फॉर एग्जाम्पल एक स्टॉक की मूवमेंट थी टेन रुपीज़, तो जो आपका स्टॉप लॉस होगा वो टेन से नीचे नहीं जा सकता, आपको स्टॉप लॉस बड़ा रखना होता है। तो आपका स्टॉप लॉस होगा टेन से बड़ा, ten cross one point five, maybe ten cross two, that depends on your risk appetite. अब यहाँ पे फर्स्ट स्टॉप लॉस था मेरा, कितना रिस्क ले सकते हैं। अगर आपने बोला मेरे को ये नहीं ओबे करना है, इससे नीचे जाने दूंगा, इट्स ओके। जैसे वो फर्स्ट स्टॉप लॉस से नीचे जाए तो अगला मेथड होगा एटीआर। फॉर एग्जाम्पल आपने कहा कि टू रुपीज स्टॉप लॉस था, लेकिन अगर आपने उसको नहीं ओबे किया तो जो सेकंड स्टॉप लॉस है उसको मानना है, वो स्टॉप लॉस बनता है हमारा एटीआर के ऊपर जो उसकी डेली मूवमेंट है इंटू वन पॉइंट फाइव। अब इसको लगाते कैसे? फर्स्ट स्टॉप लॉस टूटा, दैट्स ओके, बट सेकंड से निकलना है। फर्स्ट स्टॉप लॉस में आपका लॉस होगा मैक्सिमम टू परसेंट, सेकंड में होगा फाइव परसेंट।
अब यहाँ पे चलते हैं। अब जैसे एग्जांपल ये एक स्टॉक है उज्जीवन। अब मुझे ये देखना है कि मेरे पास वन फिफ्टी फोर रुपीज़ की बाइंग है, मुझे इसको बेचना है, तो मैं इसको पहले तो बताता हूँ काइट्स में लगता कैसे। एग्जिट किया। अब यहाँ पे देखिए एग्जिट मैं कर सकता हूँ, मल्टीपल मेथड्स है। एक हो गया कि मैंने यहाँ पे मार्केट ऑर्डर पे सेल कर दिया, अगर मैंने सेल किया जो प्राइस अभी होगा वो मिल जाएगा। एक होगा मैं लिमिट ऑर्डर पे, एक होता है मैं स्टॉप लॉस मेंटेन करूंगा। मैंने बोला इसका सेलिंग का एक मेरा लेवल होगा कि अगर ये स्टॉक फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे एक क्वांटिटी सेट कर देता हूँ या दस कर देता हूँ। फॉर एग्जांपल मैंने बोला इसका स्टॉप लॉस है two hundred and ninety eight rupees, यहाँ पे two ninety eight point one और मैंने यहाँ पे स्टॉप लॉस सेट कर दिया। इसका मतलब अगर स्टॉक टू नाइनटी एट और two ninety eight point one के नीचे जा रहा होगा तो स्टॉक अपने आप बिक जाएगा। तो इस चीज़ को मिस नहीं करना। जैसे मैंने सेल लगा दिया, अब ये चला गया पोजीशंस या फिर मेरे ऑर्डर्स में। ऑर्डर्स में ये देखिए two ninety nine point seven five current price चल रही है। अगर मैंने बोला अगर ये स्टॉक अब टू नाइनटी एट से नीचे जा भी रहा होगा अपने आप टू नाइनटी एट पे बिक जाएगा। तो ये टू नाइनटी एट से नीचे हम नहीं अलाउ करेगा। मेरा जो मैक्सिमम लॉस हो सकता है अब हो सकता है वन पॉइंट सेवन फाइव। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट, फॉर एग्जाम्पल आपने यहाँ पे उज्जीवन लिया था, आपने उज्जीवन लिया, अब एक और ऑर्डर है ये उज्जीवन फाइनेंशियल बैंक, इसमें फिफ्टी परसेंट है, हमने एग्जिट लेना, तो हमने बोला यार ट्वेंटी फाइव stocks लेंगे एग्जिट, इसमें स्टॉप लॉस मेंटेन करेंगे। अभी प्राइस है थर्टी पॉइंट टू फाइव, मैंने यहाँ पे लगा दिया थर्टी पॉइंट वन, यहाँ पे लगा दिया थर्टी पॉइंट वन फाइव। इसका मतलब है अगर स्टॉप लॉस जो है वो थर्टी पॉइंट वन फाइव पे ट्रिगर हो जाएगा और मैक्सिमम वो रुकेगा थर्टी पॉइंट वन तक, उसके बाद अपने आप बिक जाएगा। तो मैक्सिमम लॉस जो मेरे का यहाँ पे हो सकता है वो हो सकता है थर्टी पॉइंट वन पे। तो यहाँ पे थर्टी पॉइंट वन और थर्टी पॉइंट वन फाइव के बीच में हमारा ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा और अपने आप बिक जाएगा। अब फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मैं लगा के दिखाता हूँ, यहाँ पे टेन stocks का, may be in fact one seventy five का, मेरे को ये सारा सेल आउट करना है अब। तो मैंने यहाँ पे लगा दिया थर्टी पॉइंट टू, यहाँ पे लगा दिया थर्टी पॉइंट टू फाइव। मैं यहाँ पे अब देखिए थर्टी पॉइंट थ्री प्राइस चल रहा है, ये चला गया मेरे ऑर्डर में। जैसे ही ये स्टॉक, ध्यान से सुनना, जैसे ये स्टॉक इतने लेवल पे आएगा ये बिक जाएगा। अब मैं एक स्टॉक बाय करके दिखाता हूँ यहाँ पे सबके सामने, ये देखिए ऑलरेडी बिक चुका है। क्यों बिका है? बिकॉज ये स्टॉक थर्टी पॉइंट टू फाइव पे आ गया। मेरा क्या था अभी आइडेंटिफाई किया था, जो हमने यहाँ पे लगाया था कि अगर ये स्टॉक थर्टी पॉइंट टू फाइव पे आएगा अपने आप सेल आउट हो जाए, उस वजह से सेल आउट हो गया। जब मैं एक स्टॉक लेता हूँ, फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे एक स्टॉक लिया, मुझे एक एग्रेसिव देखना है, यहाँ पे एक स्टॉक है मेरे पास जीएम फाइनेंशियल, मैंने इसके टेन stocks ले लिए, मैंने इसको बाय कर लिया लिमिट पे एटी टू पॉइंट थ्री, मैंने ये बाय कर लिया एटी टू पॉइंट थ्री पे कैश में और ये बॉट हो चुका है। अब ये मेरे चला गया पोजीशंस में। अब मुझे ये देखना है कि मुझे इसका स्टॉप लॉस मेंटेन करना है। मैंने यहाँ पे एग्जिट पे क्लिक किया, स्टॉप लॉस लगाया, मेरी बाइंग है 82.2, तो मैंने इसमें डिफाइन किया कि मैक्सिमम लॉस, ये देखिए मैंने यहाँ पे कैलकुलेटर ओपन किया, 82.2, 82.2 मेरी बाइंग है, 82.2 मैंने बोला कि मैक्सिमम लॉस जो मैं ले सकता हूँ वो ले सकता हूँ 2%, तो उस हिसाब से मेरा जो स्टॉप लॉस निकलता है वो निकलता है 80.55। तो मैंने यहाँ पे जैसे बाई किया, मैंने यहाँ पे लगाया 80.5 और 80.55। अब मेरा ये स्टॉप लॉस हो जाएगा, लग जाएगा। यहाँ पे मैंने स्टॉप लॉस लगा दिया, ऑर्डर्स में चला गया। अगर ये स्टॉक कभी भी 80.5 के आसपास जाएगा ये बिक जाएगा। अब यहाँ पे मैं जैसे 80.5 पे आएगा ये अपने आप बिक जाएगा, मैक्सिमम लॉस मेरे को 1.8 होगा। अब यहाँ पे मेरे पास उजीवन है 299.25 पे, तो यहाँ पे trade कर रहा तो मैं इसके पास जाऊंगा, होल्डिंग मेरे पास 150 है, तो मैं इसको मॉडिफाई करूंगा 150 because already I am in profit. तो मैं आपको यहाँ पे सेल करके दिखाता हूँ 299, ये ऑलरेडी अब जो trade कर रहा है 299.2 मैं यहाँ पे लगा देता हूँ क्योंकि मुझे ये सेल आउट करना ही है, तो मैंने यहाँ पे लगा दिया स्टॉप लॉस। अब जैसे ही अब ये स्टॉक की प्राइस चल रही है 299.25, अगर आज किसी भी टाइम पे इसका प्राइस 299.2 के आसपास आया या 0.15, अपने आप सेल आउट हो जाएगा सारा, मेरा लॉस हो नहीं सकता अब, क्योंकि मैंने स्टॉप लॉस मेंटेन कर लिया। इसका नेक्स्ट वर्जन होता है जीटीटी ऑर्डर, आप वो भी लगा सकते हैं। जब कभी भी ऑर्डर प्लेस करना, जैसे मैंने बाय किया, स्टॉप लॉसेस इन्हीं मेथड्स में लगाने हैं, बिल्कुल भी पैनिक नहीं करना है, क्योंकि जब आप स्टॉप लॉस लगा के trade करते हैं आपका प्रॉफिट काफ़ी ह्यूज होता है, क्योंकि लॉसेस जो है वो जल्दी कट जाते हैं, प्रॉफिट्स को आप होल्ड करते हो लंबे टाइम फ्रेम में। अब यहाँ पे जैसे मैं यहाँ पे ऑलरेडी क्योंकि अच्छा प्रॉफिट था तो मैंने यहाँ पे कॉल ली कि यहाँ पे 0.20 मैं आपको यहाँ पे बेच के दिखा रहा हूँ, लगा दिया। अब देखिए ट्रिगर प्राइस, अब ध्यान से देखना, अब मेरा यहाँ पे मन नहीं कर रहा है यहाँ पे स्टॉप लॉस, तो मैं इसको कभी भी कैंसिल भी कर सकता हूँ। मैंने यहाँ पे कैंसिल कर दिया, ये हिट हो गया। अब, अब मेरे पास ये है कि मैंने इसको स्टॉप लॉस को कैंसिल कर दिया, अब मैं यहाँ पे जाके बेच दूंगा, तो मेरा स्टॉक 299.21 पे सेल आउट हो चुका है। ऐसे करके आपको trade करना है, क्लियर है? ये चीज़ आपको काफ़ी मल्टीपल टाइम पे हेल्प करेगा। Thank you everyone.